बॉलिवूर्ट सूपरस्टार सनी दियौल फिल्मों में तो हिट है ही साथ ही साथ उनकी परस्टनेल्टी लोगों को बहुत जादा पसंद आती है आप सब देख चुके हैं कि गदर टू मूवी ने क्या हाल किया था गदर मचा के पूरे देश भर में रख दिया था यह एक ऐसी फिल्म थी जिसने लंबे समय के बाद बॉक्स ओफिस को हरा भरा कर दिया था यानि कि सनी दियौल का चाम अभी भी बरकरार है भले ही उनकी उम्र बढ़ रही हो लेकिन आज हम आपको सनी दियौल से जुड़ा एक ऐसा किस्सा बताने वाले हैं जिसे सुनने के बाद आप हैरान हो जाएंगे या फिर यह भी हो सकता है कि आप यकीन ना करें लेकिन यह सची घटना है तो चलिए शुरुआत करते हैं और बताते हैं आपको कि कौन थी वो एक्टरिस जिन्होंने सनी दियौल को जोरदार तमाचा मार दिया था इतनी जोर की कि हर क्रू मेंबर हैरान हो गया था सबको लगा कि अब तो सनी दियोल रियक्ट करेंगे लेकिन सनी दियोल ने कोई रियक्शन नहीं दिया ये किस्सा है 2015 का फिल्म की शूटिंग चल रही थी घायल वन सगे आप सभी जानते हैं कि 1990 में सनी दियोल की घायल फिल्म ने कई लोगों को घायल कर दिया था ब्लॉक बस्टर फिल्म साबित हुई थी इसी का सिक्वल बन रहा था 2015 में इस फिल्म की शूटिंग चल रही थी और इस फिल्म में सोहा अली खान भी मौजूद थी सोहा अली खान इस फिल्म में एक साइक्रेटिस्ट के तौर पर थी और शूट के दौरान जब एक सीन था जिसमें सनी दियोल को जगाना था तब सोहा अली खान को थपड मार के सनी दियोल को जगाना था सोहा अली खान पहले तो डर रही थी लेकिन जब उन्होंने शूट किया तो इतनी तेज थपड मारा कि थपड की गूँज पूरे सेट पर गूँज उठी सब खड़े हो गए कि ये क्या हो गया लेकिन दूसरी तरफ सनी देवल ने कोई रियक्शन नहीं दिया सनी देवल ये समझ गये थे कि सुहा अली खान ने जान बूच के ऐसा नहीं किया दूसरी तरफ सुहा अली खान की हालत पतली हो रही थी उन्हें लग रहा था कि अब किसी तरह का रियक्ट जरूर करेंगे सनी देवल लेकिन सनी दियौल ने कोई reaction नहीं दिया, बाद में भी नहीं दिया सोहा अली खान ने अपनी गल्ती मानी, माफी मांगी सनी दियौल ने बोला, मुझे पता है कि तुमने जान बूच के ऐसा नहीं किया है और इस तरह shooting complete हुई आपको बता दे कि सोहा अली खान जो है, उनका career अपने भाई सैफ अली खान की तरह नहीं रहा नहीं मा शर्मिला टैगोर की तरह पंदरा फ्लॉफ फिल्में सोहा अली खान के नाम है सिर्फ एक फिल्म रंग दे बसंती में सोहा अली खान के एक्टिंग को लोगों ने पसंद किया उसके अलावा सोहा अली खान को बॉलिवूड की किसी भी फिल्म में पसंद नहीं किया गया आपको ये किस्ता कैसा लगा जरूर बताईएगा कॉमेंट करके